नयाय की दिलाने के लिए क्योंकि अभी तक ये जानकारी ने हुई कि पहली हत्या प्रेम यादर की कैसे हुई और क्या सरकार छेपाना चाहती है जो जीरो टॉलरेंस की बात करते थे उन्हें कई अधिकारियों को सस्पेंड करना पड़ा और अगर अधिकारियों को सस्पेंड किया तो इसका मतलब ये है कि सरकार ये स्विकार कर रही है कि अधिकारियों की नाखाम ही रही है जिसके कारण इतनी बड़ी घटना हो गई और फिर परिवारिक चीजों में हम क्यों उलचें कि एक भाई ने जमीन बेज दी करते हैं उन्हों कम से कम पूरा का पूरे दोनों परिवारों को न्याय दें मैं तो मैं तो परिवार से मिलनी आया घटना असालगिया उस गऌञ ihmे भी गया जहां घटना हुई और शिदांजली भी दी जो परिवारों की जान गई ऑए और इस परिवार से मिला हमारे अंदर समाजवादियों के जितने साथ ही है वो सब चाहते थे कि दोनों परिवारों से मिले अगर वो परिवार नहीं मिलना चाहता है इसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ अगर वो परिवार नहीं मिलना चाहता है तो हम नहीं मिले, अब मुझसे ये पूछोगे, कि मुख्य मंतरी हैं, डिप टी सीम हैं, बिधायक हैं, मंतरी हैं, वो हम पर आरोप लगा रहे हैं, इस प्रेह म्याद़क को माफिया कह रहे हैं, जमीन के गुंडा परादी कह रहे हैं, बुलोजर की धंकी दे रहे हैं, अब ब बुल्डोजर संस्किती नहीं हो सकती है लोग तंतर में और जो लोग बुल्डोजर क्या करवाई करेगा तुम ऊर बढ़काना चाहते हो जाओं तुमले प्तकार भाई तुम्हारा मन कर रहा हैं यहां भी नोटिस चिपकार दिया गया अने नोटिस तो यह क्या अधिकारी क्या है सरकार के सारे पर काम कर रहे हैं इसलिए मैंने का सासन प्रसासन के लिए और न्याय के लिए देवरिया कांड एक चुनोती है और अगर डियम यह सुईकार कर रहे हैं कि एक घटना के बाद द तो फिर अरे पतकार साती हो पतकारता करो क्यों बुड़ो जलिये घूंगते हो कि आप लोगों ने लगातार घटना के बारे में समय समय पर जानकारियां दिये देवरिया कांट सासन परसासन और न्याय के लिहाज से बहुत ही महत्पूर्ण है और जिस तरह की घटना हुई है हम सभी लोग उस मिलकर के उस घटना का निंदा करते हैं ऐसी दर्दनाक घटना उत्तर प्रदेश में देखने को नहीं मिली इधर ऐसी घटना नहीं हुई थी कि जहां पर इस तरह का घटना करम हो कि लोगों की एक साथ इतने लोगों की जान चली जाए जिस समय घटना हुई उसके बाद सभी चैनल, ठीवी और सबने जानकारी देना शुरू कर दिया मुझे याद है मैंने डिस्टिक मजस्टेट का वो बयान सुना जिसमें यहां के डिस्टिक मजस्टेट ने कहा कि घटना के बाद रिटेलिशन में दूसी घटना हुई है तो ये विशेष सासन, प्रसासन और न्याय के लिए महत्पूर इसलिए बनता है कि अभी तक सरकार जो जिरो टॉर्लेंस की बात करती थी गढ़ना पहली कैसे हुई उसकी भी सच्चाई अभी तक सामने नहीं ला पाए प्रेम यादव का मरना उन्हें घर बुनाना उसके बाद किसी धार-धार हतियार से जान ले लेना उसके बाद आस पास के छित पे ये सूचना मिल जाना कि उनकी जान चली गई, लोग गए और उसके बाद ये घटना हुई